matar mushroom तो आपने कई तरह से बनाया होगा। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी एक रेसिपी जो कि चावल या रोटी सभी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और फॉलो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले मैंने बटन मशरूम्स लेके उसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। अगर mushroom की साइज़ बड़े हो तो उसे चार हिस्सों में काट लें। अगर mushroom थोड़ा छोटा हो तो उसे दो ही पीसेस में हमें कट करना है। तो इस तरह से मैंने सारे मशरूम्स को कट करके रख दिया है। अब हम इसे करेंगे मैरिनेट। तो यहाँ पर 100 ग्राम दही मैंने ली है जो कि फ्रेश और थिक कर्ड है। साथ ही इसमें डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक और थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर। इसे अच्छे से हम मशरूम्स के साथ में मिला लेंगे और इसे 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेट कर कर हम रख देंगे। जब तक मशरूम्स मैरिनेट होते हैं, हम कर लेते हैं ग्रेवी की प्रिपरेशन। तो एक प्रेशर कुकर में मैंने लिया है सरसों का तेल। आप चाहें तो कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, दो सूखी हुई लाल मिर्च और दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसे मैंने लंबा थिन स्लाइस कर लिया है। इसे हमें फ्राई करना है जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो प्याज को आप जिस शेप में चाहे यहाँ पर कट कर सकते हैं। जब प्याज थोड़े से ब्राउन होने लगे, अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी लहसुन जिसे मैंने अच्छे से ग्रेट कर कर लिया है। आप चाहे तो जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए हरी मिर्च और इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि लहसुन का कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए। प्याज भी अच्छे से अब ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ बेसिक से मसाले जैसे हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder, धनिया पाउडर और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को अच्छे से भून लेंगे। पानी डालने से मसाले जलते नहीं हैं और तेल भी अच्छे से छूटता है। मसाले अब अच्छे से भुन गए हैं और तेल भी रिलीज़ हो गया है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर। तो दो प्याज के लिए मैंने तीन हाइब्रिड वाले टमाटर यूज़ किए हैं। अगर आप देसी यूज़ कर रहे हैं तो दो ही यूज़ करें। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक हमने मैरिनेट करते वक्त भी यूज़ किया था तो यहाँ पर हम थोड़ा सा ही डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हाई फ्लेम पर टमाटर को हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं, करीब एक चौथाई कप, और इसे ढक्कन लगाकर दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे ताकि टमाटर, प्याज सभी चीज़ें अच्छे से गल जाए। तो आप देख सकते हैं टमाटर प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब फ्लेम को ऑन कर कर दोबारा से हम इसे हल्के से मैश करते हुए थोड़ा सा पानी सुखा देंगे। अब इसमें डालेंगे मटर। तो फ्रेश मटर का सीज़न नहीं है तो अभी मैंने इसमें डाले हैं फ्रोज़न मटर, और मटर को भी हम हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए ग्रेवी के साथ में भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे वो मशरूम्स जो हमने मैरिनेट कर कर रखे थे, और इसे डालते ही फ्लेम एकदम लो कर दें और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें। क्योंकि हमने इसमें दही का इस्तेमाल किया है तो दही फटे ना, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएं जब तक कि ग्रेवी में अच्छा सा बॉयल नहीं आने लगता।
तो अब यहाँ पर मशरूम्स और मटर को हमें अच्छे से भुनना है ताकि जितना भी पानी है इसमें वो सब रिड्यूस हो जाए और अच्छे से तेल भी छूटने लगे। सब्ज़ी को हाई फ्लेम पर मैंने पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अच्छा सा ग्लेज़ आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। तो जिस बर्तन में मैंने मशरूम्स मैरिनेट किए थे उसमें ही मैंने थोड़ा सा पानी मिलाकर यहाँ पे डाला है। तो करीब आधा ग्लास पानी मैंने डाला है। जितनी पतली या थिक ग्रेवी आपको चाहिए उस अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डाल दें। वैसे ये ग्रेवी थोड़ी सी लटपट ही रहती है। अब कुकर का ढक्कन लगाकर हम एक विसल आने तक इसे पका लेंगे। मशरूम्स और मटर काफ़ी हद तक गल चुके हैं क्योंकि हमने उसे अच्छे से भुना है। तो देखिए कितना अच्छा सा रोगन ऊपर आया है। अब हम इस सब्ज़ी को गार्निश करेंगे थोड़े से गरम मसाले के साथ। तो यहाँ पर मैंने बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, दो से तीन लौंग और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का इसे दरदरा सा पीस लिया था। ताज़े पिसे हुए गरम मसाले की खुशबू तो बहुत अच्छी आती है। तो आप ये रेसिपी इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट कर कर बताएँ कैसी लगी और कौन सी सिटी से आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं।